हेलो एवरीवन, आज हम लोग neet प्रिपेयर करने वाले स्टूडेंट के लिए Gravitation जो चैप्टर है उस चैप्टर से हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। uh, एक क्विक रिवीजन होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे हम लोग। मेनली जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है, जो जितना हम लोग इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हो सके उतना uh, हम लोग कवर करेंगे इस video पे। सो, हम लोग स्टार्ट करेंगे न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation से। Newton law of gravitation is very common और सबको पता है क्या है ये Newton law of gravitation. F equal to G M M by R square. मैं एक्चुअली यहाँ पे क्या करूँगा, ईच एंड एवरी formulas को यहाँ पे मार्क करते हुए जाऊँगा ताकि टाइम को सेव कर सकूँ, ठीक है। टाइम सेव करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज़्यादा video लंबा होने से तुम लोगों को बोरिंग लगेगा, है ना, ठीक है। तो ये हो गया न्यूटन लॉ ऑफ Gravitation यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो यहाँ पे ये है जो आप लोग डिराइव कर सकते हो, ठीक है। ओके, यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है ग्रेविटेशनल फोर्स का। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन है जो जी का वैल्यू है, ठीक है, वो फर्स्ट किसने डिटरमाइन किया था, कैवेंडिश, ठीक है, using torsional balance, torsional balance use करके जी का वैल्यू जो है वो डिटरमाइन किए थे, ठीक है। ओके, जो सीजीएस यूनिट है वो थोड़ा याद रखना है, डाइन सेंटीमीटर ग्राम स्क्वायर, ठीक है। Okay, in CGS unit. Now यहाँ पे एक्चुअली डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, पार ग्राम स्क्वायर होगा, ठीक है, याद रखना। ये माइनस टू है, यहाँ पे माइनस टू दिख नहीं रहा है, ठीक है, यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस टू होगा, यहाँ पे minus two, okay minus two, ठीक है, यहाँ पे भी minus two. Okay, now properties of gravitational force में ये हम लोग को पता है कि it is an attractive force, है ना, हम लोग को ये पता है कि ये अट्रैक्टिव फोर्स है, वो मीडियम के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, इंडिपेंडेंट ऑफ मीडियम। अच्छा, ये सब हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, हम लोग जो मेन फॉर्मूला है वहाँ पे हम लोग जाएंगे जो इंपॉर्टेंट है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जिसका फॉर्मूला क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है उसका फॉर्मूला है G M by R square, ठीक है, ये है acceleration due to gravity. Small g जिसको हम लोग बोलते हैं, स्मॉल जी का वैल्यू क्या है, G M by R square. M क्या है, M means mass of earth, earth का मास याद रखना, और आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है, याद रखना है अर्थ का या फिर कोई भी प्लेनेट का हो सकता है।
Okay, now, uh, acceleration due to gravity हो गया। अब हम लोग जाएंगे variation of g due to shape of earth. Earth का जो शेप है वो एक्चुअली कौन सा शेप है, एलिप्सॉइडल या फिर इलिप्टिकल इन शेप, ठीक है। तो इसका जो शेप है बिकॉज ऑफ दैट जो ये आर है यानी कि इक्वेटर पे जो रेडियस है और पोल का जो रेडियस है वो अलग है, है ना। तो इक्वेटर का रेडियस ऑलवेज ग्रेटर है, पोल का रेडियस कम है। तो अगर ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है देखो आर स्क्वायर के साथ, तो जी कहाँ पे कम होगा, जहां पे आर ज्यादा होगा, है ना। तो इक्वेटर पे कम होता है, सी रेडियस इक्वेटर पे ज्यादा है, so G will be greater at pole, ठीक है, क्लियर है। तो अप्रोक्सीमेटली जो इक्वेटर पे होता है वो होता है 9.8 और यहाँ पे पोल पे अप्रोक्सीमेटली 10, अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट जो जी का वेरिएशन है वो हाइट के साथ है। वो हम लोग को पता है कि हाइट के साथ, अ, जी का वैल्यू कम होता है, है ना। तो इसका ही, अ, जो डिराइवेशन यहाँ पे जो मुझे नहीं चाहिए अभी, मुझे चाहिए ये अल्टीमेट फॉर्मूला, ये G dash equal to this one, G one minus two H by R, ठीक है। ये क्या है, जी जितना हाइट पे जाएगा उसका वैल्यू कम होता जाएगा, डिक्रीजेस। अब जो एग्जाम में आते हैं वो होता है परसेंटेज डिक्रीज, ये इंपॉर्टेंट है। परसेंटेज डिक्रीज क्या होता है, परसेंटेज डिक्रीज होता है change in G by original. ये क्या है, चेंज, ठीक है, याद रखना जब भी परसेंटेज होगा वो चेंज बाय ओरिजिनल होता है, ओरिजिनल, चेंज बाय ओरिजिनल, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बिठाने से मुझे परसेंटेज डिक्रीज इन जी, क्योंकि जी जितना ऊपर जाएगा डिक्रीज होगा, ठीक है। नेक्स्ट, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, variation of G with depth. Depth के साथ जितना नीचे जाएगा जाएंगे हम लोग, देखो अर्थ सरफेस के नीचे, ठीक है, जितना हम लोग नीचे जाएंगे टुवर्ड द सेंटर उतना ही जी का वैल्यू कम होता जाएगा, अगेन जी डिक्रीजेस, ठीक है। किस तरीके से डिक्रीज होता है, देखो जी डैश, ये formula 1 minus D by R, ठीक है, G into one minus D by R, ये एक फॉर्मूला है। नेक्स्ट पार्ट है variation of G due to rotation of earth. Okay, earth का जो रोटेशन है, ड्यू टू दिस रोटेशन एक सेंट्री, कौन सा फोर्स आता है यहाँ पे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। थोड़ा ध्यान से देखो, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आता है वो एक्चुअली क्या करता है, बॉडी को बाहर भेजने की कोशिश करता है। अब जितना बाहर भेजने की कोशिश होगा, that means what, due to that rotation centrifugal force G का वैल्यू फिर से कम होगा, है कि नहीं। तो ये जो वैल्यू है तुम्हें याद रखना ये वाला, क्योंकि इससे बहुत सारा क्वेश्चन अभी तक पूछे गए neet पे, ठीक है, neet पे बहुत सारा क्वेश्चन आया है neet में, ठीक है, this is the formula, G dash equal to G minus omega square R cos square lambda. Lambda क्या है? लैटिट्यूड एंगल, ठीक है, देखो denoted by lambda. Lambda, lambda is the latitude at a point on the surface of earth, ठीक है। ये जो एंगल बनेगा देखो, दिस इज लैटिट्यूड, ये लैम्डा होगा, ठीक है, this is lambda, this is lambda, latitude angle equator के साथ जो एंगल करता है। तो यहाँ पे देखो, अगर हम लोग पोल की बात करेंगे, पोल पे लैम्डा कितना हो जाएगा? स्ट्रेट 90 डिग्री, तो कॉस 90, तो पोल पे जो है वो there will be no effect, cos 90 zero होता है तो there will be no effect, ठीक है, याद रखना है, no effect on rotational motion on pole, pole पे नहीं होता है। इक्वेटर पे लैम्डा जीरो होता है, दैट मीन्स इक्वेटर पे हाईएस्ट इफेक्ट होता है, सबसे ज्यादा इफेक्ट, ठीक है, इफेक्ट जो है वो मैक्सिमम होता है, याद रखना है, मैक्सिमम इफेक्ट कहाँ पे? इफेक्ट ऑफ रोटेशन किस जगह पे? इक्वेटर पे, इक्वेटर पे मैक्सिमम इफेक्ट होता है, याद रखना, यहाँ से, यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। Okay, now let's go to next part जो हमें चाहिए, आ, mass and density of earth, ये एक फिक्स्ड वैल्यू है, ये कैसे निकाला यहाँ पे। मास एंड वेट का जो, अ, डिफरेंस है वो अभी नहीं चाहिए, ये तुम लोग को ऑलरेडी पता है, वेरी सिंपल है। ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी देखो, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी और जो स्मॉल जी है, G M by R square, यही फॉर्मूला था ना, सेम है। इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला है ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी का और स्मॉल जी का वो सेम है। इसको हम लोग ग्रेविटेशनल फील्ड भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होता है, फॉर्मूला देखो, यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है फोर्स पर यूनिट मास, ध्यान से देखो, फोर्स पर यूनिट मास, तो फोर्स बाय मास होता है क्या, ग्रेविटेशनल फील्ड। ओके, नेक्स्ट हम लोग जाएंगे यहाँ पे, आ, फील्ड इंटेंसिटी हो गया, हाँ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है। This is the part from where many question has been asked, ठीक है, बहुत सारा क्वेश्चन पूछे गए हैं इस सॉलिड स्फीयर से। ये क्या है, ये एक सॉलिड स्फीयर है। आ, देखो बहुत सारे टाइप का तुम्हें यहाँ पे मिलेगा, जैसे कि solid sphere, shell, आ, थिन शेल, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर से अगर तुम देखोगे ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, इसका एक वैल्यू है, देखो इस तरीके से दिख रहा है क्लियर। आउटसाइड द सरफेस जब होगा, यानी कि आर ग्रेटर देन होगा, तब G M by R square, very simple. On the surface जब आर इक्वल टू आर होता है, G M by capital R square, ठीक है। बट ये वाला इंपॉर्टेंट है, जब इनसाइड द सरफेस होता है तब इंटेंसिटी का वैल्यू जो होता है ये थोड़ा लिख के रखो। स्मॉल आर क्या है, कैपिटल आर क्या है, कैपिटल आर है रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है। बट स्मॉल आर क्या है, स्मॉल आर है सेंटर से कोई एक पॉइंट, यानी कि इस तरीके से देखो, ये हो गया स्पीयर, ये हो गया कैपिटल आर, ठीक है। अब, अब देखो स्मॉल आर क्या है, सपोज ये एक पॉइंट है, दिस इज स्मॉल आर, ठीक है। इस पॉइंट पे हमें क्या निकालना है, field intensity, like this. Field intensity किस पॉइंट पे, ये पॉइंट, इस पॉइंट पे, ठीक है। पी पॉइंट सपोज मान लो, ये पी पॉइंट पे मुझे क्या निकालना है, इंटेंसिटी। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होगा, इनसाइड द सरफेस है जी एम, ये small R by R cube, clear, okay. Now due to spherical shell, ये भी है, ये तो तुम लोग का सिलेबस में है, एक्चुअली सॉलिड स्फीयर तुम लोग का सिलेबस में नहीं है, बट neet में आ सकते हैं, ठीक है। Spherical shell, spherical shell similar way में है ऑन द सरफेस, ठीक है, ऑन द सरफेस सेम है, आउटसाइड द सरफेस सेम है, इनसाइड, इनसाइड जो होता है फील्ड जीरो होता है, याद रखना है। ये एमसीक्यू में, एमसीक्यू में सबसे इजी क्वेश्चन और इससे आ सकते हैं। तो इसलिए जो ग्राफ होगा यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ग्राफ, क्लियर है। सिमिलर वे में यहाँ पे क्या है, देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अंदर, ठीक है, अंदर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है ना, ओके क्लियर। अब due to circular ring, ring के लिए जो ये हो गया रिंग, ठीक है। रिंग एक्चुअली तुम लोग का सिलेबस में नहीं है, बट आउट ऑफ सिलेबस है, थोड़ा फॉर्मूला याद रखो, फॉर्मूला याद रखो, सिंपल है इसलिए दे सकते हैं, ठीक है। On the axis, point on the axis, ठीक है, जी एम आर, ये फॉर्मूला थोड़ा लिख के रखो, मैं इसको जूम करके दे रहा हूँ। ऑन द एक्सिस, कौन सा एक्सिस पे, ये वाला एक्सिस पे, ठीक है, जैसे कि ये वाला एक्सिस, ये रिंग है इस एक्सिस पे, एट पॉइंट पी, पी पॉइंट पे, ठीक है। ये जो रिंग दिख रहा है ना, ये तुम्हें ये रिंग दिख रहा है, इस रिंग के लिए इस पॉइंट पे कितना होगा जो आर डिस्टेंस पे है, तो फॉर्मूला क्या है, G M R by A square plus R square three by two. A क्या है, ए है radius of the ring. Centre पे क्या है, सेंटर पे ये आ सकता है जीरो होता है, है ना, क्योंकि हर एक तरफ से खींचेगा तो इंटेंसिटी जीरो हो जाएगा। आ, डिस्क नहीं चाहिए, ये थोड़ा टफ हो जाएगा, neet लेवल का नहीं है ये। पोटेंशियल, यस, पोटेंशियल क्या होता है, देखो ये एकदम इलेक्ट्रोस्टैटिक जो पार्ट है, क्लास ट्वेल्व का पार्ट है, उसके जैसा ही है, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है minus G M by R, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, फॉर्मूला चाहिए, क्योंकि फॉर्मूला रिलेटेड न्यूमेरिकल आएगा, तो इसको नोट डाउन करके रखो, ठीक है, G M by R, okay.
अब हम लोग ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, just a second, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे for different bodies, gravitational potential for different bodies. First क्या है, uniform ring, this is important. Ring के लिए पोटेंशियल कितना होगा, वहां पे था देखो ना G M R by A square plus R square whole three by two, अब यहाँ पे होल वन बाई टू है ना, याद रख पाओगे, G M by A square plus R square whole one by two. और सेंटर पे जो पोटेंशियल होता है जी एम बाई आर, यानी कि आर मीन्स ए, ए क्या होता है, ए है रेडियस ऑफ द रिंग, ठीक है। ये उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेस इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये लेस इंपॉर्टेंट है। अगर तुम इंटरेस्ट रखते हो तो ये लिख के रख सकते हो। Spherical shell, this is important, spherical shell important है, ठीक है। देखो on the surface and outside the surface same है, G M by R, R means distance. अब यहाँ पे हो जाएगा डिस्टेंस, यहाँ पे radius, and inside the surface क्या हो जाएगा, G M by R. Inside the surface हर एक जगह पे सेम रहता है पोटेंशियल, ये जो जगह है ना पूरा जगह पे पोटेंशियल सेम रहता है इनसाइड, याद रखना है, ठीक है, पोटेंशियल सेम रहता है, ठीक है। वाई क्यों सेम रहता है, क्योंकि ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी जीरो रहता है, ठीक है। सॉलिड स्फीयर का, this is important again, solid sphere, इसके ऊपर जेई पे क्वेश्चन आया है, ये वाला इनसाइड वाला पार्ट, ठीक है। अब देखो इसके ऊपर neet पे किस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, फॉर्मूला रिलेटेड एक छोटा सा पोर्शन दे देगा। ये एक्चुअली कहाँ पे काम आता है, देखो एक स्पीयर है, ठीक है, अब बोलेगा कि यहाँ से एक मास कट कर दिया, अब इस सेंटर जो है ये डिस्टेंस हो गया आर बाई फोर सपोज मान लेते हैं, हाँ, तो बोलेगा कि ये पी पॉइंट पे निकालो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल वी पी कितना होगा। तो इस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल के लिए, हाँ, ये वाला पोर्शन हटा दिया गया, ठीक है ना, इस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल के लिए हमें ये वाला जो फॉर्मूला है वो चाहिए। तो आउटसाइड तो एकदम सिंपल है, G M by R minus G M by R, and on the surface G M by R capital R, but inside जो होता है वो इस फॉर्मूला से रेगुलेट होता है, ये फॉर्मूला है, ठीक है। फॉर्मूला थोड़ा देख लो, minus G M by two R three minus R by R whole square, ठीक है। सेंटर पे ये हो जाता है, सेंटर पे जो मैक्सिमम होता है। और एक चीज याद रखना है, आ, हाँ ये सेंटर पे ये याद रखना है, ओके फाइन। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या आ जाएगा, gravitation potential energy. Potential energy का फॉर्मूला क्या है, G M M by R, यानी कि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा मास आ जाएगा। पोटेंशियल क्या है, potential energy is scalar quantity, याद रखना है, potential energy scalar quantity, potential भी स्केलर क्वांटिटी है, बट इंटेंसिटी जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, ओके।
यहाँ पे और कुछ नहीं चाहिए, पोटेंशियल हो गया, पोटेंशियल एनर्जी हो गया। नेक्स्ट है एस्केप वेलोसिटी। वो हम लोग को पता है कि कितना स्पीड से, एक मिनिमम स्पीड हम लोग को मेंटेन करना पड़ेगा, कब, जब हम लोग बाहर जाएंगे स्पेस, जो ग्रेविटेशनल पुल है उसको ओवरकम करेंगे। तो ये वेलोसिटी जो है एस्केप वेलोसिटी वो कितना होता है, वो एस्केप वेलोसिटी होता है, याद रखना है, रूट टू जी आर। इसके ऊपर neet पे क्वेश्चन आया है, neet में क्वेश्चन आया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट सॉलिड टॉपिक है। क्या है, escape velocity equal to root two G R. R क्या है, आर याद रखना है रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है, रेडियस ऑफ अर्थ। तो रेडियस ऑफ अर्थ तो फिक्स्ड है, तो इसका वैल्यू भी फिक्स्ड है। इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू है देखो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में 11 किलोमीटर, ठीक है, याद रखना 11.2। ओके फाइन। आ, यहाँ पे एक, आ, एस्केप वेलोसिटी और, आ, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे एक रहेगा रिलेशन, ऑर्बिटल वेलोसिटी के बीच एक रिलेशन है, ठीक है। अच्छा ये मिलेगा तुम्हें नेक्स्ट ऑर्बिटल वेलोसिटी पे मिलेगा। ओके, यहाँ पे और कुछ नहीं चाहिए। Nice, Kepler's, Kepler's law, Kepler's law पे मेनली देखो फर्स्ट लॉ तो, अ, ठीक है, वो, अ, क्या बोला, फर्स्ट लॉ बोला कि जो सन जो है, सन, अ, कोई भी एक फोकाई में रहेगा और बाकी प्लेनेट घूमता रहेगा, ठीक है। Second law, law of area जो हम लोग बोलते हैं, ठीक है, डी ए डी टी जो एरियल वेलोसिटी है, इसको क्या होता है, L by two M. Okay fine. Law of period यानी कि ये तो हमें पता ही है, T square proportional to R cube या फिर A cube. Fine. Kepler, Kepler के ऊपर ये, आ, आ सकते हैं। ओके, यहाँ पे कुछ वैल्यूज दिया गया है, आ, ये सब नहीं चाहिए हमें, ये सब नहीं चाहिए। Orbital velocity, this is again one of the most important part. Almost हम लोग लास्ट टॉपिक पे आ गए हैं, ऑर्बिटल वेलोसिटी। ऑर्बिटल वेलोसिटी में ये जो फॉर्मूला है ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि देखो ये एक बेसिक फॉर्मूला है और इस फॉर्मूला के हेल्प से हम लोग, अ, बाकी जो डिराइवेशन है वो निकालेंगे। ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होता है, जिस, अ, एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में रहने के लिए उसे पर्टिकुलर एक वेलोसिटी चाहिए, उसे हम लोग बोलते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। तो क्या होता है ऑर्बिटल वेलोसिटी में, जो सैटेलाइट घूमता है तो बाहर की तरफ एक सेंट्रीपिटल फोर्स रहता है और अंदर की तरफ उसे खींचता रहता है कौन, ग्रेविटेशनल फोर्स से, तो ये दोनों इक्वल हो जाएगा। तो देखो यही पे है M V square by R equal to G M M by R square, ठीक है। तो इसके हेल्प से यहाँ से हम लोग वी जो है ऑर्बिटल वेलोसिटी का एक फॉर्म निकालेंगे, and this is the orbital velocity का फॉर्म, ठीक है।
ओके, तो ये आ गया। हाँ, जो तुम लोगों को पार्ट है जो लिखना है, ये देखो, इसके ऊपर बहुत बार, बहुत बार मैं बोल के दे सकता हूँ, बहुत बार neet से क्वेश्चन आया है, इसीलिए ये video neet के ऊपर बहुत मेनली फोकस किया है, ठीक है। jee mains पे तो न्यूमेरिकल बेस्ड आते हैं, बट इसमें एकदम, अ, कंसेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं neet में। तो क्या है relation, escape velocity equal to root two times, root two times orbital velocity, लिख के रखो इसको, ठीक है। अ, रूट टू रूट थ्री ऐसा कुछ ऑप्शन में दे देगा तो कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट। ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए यहाँ पे, मुझे टाइम पीरियड चाहिए। टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला है उसी फॉर्मूला के बेसिस पे आया है। तो इसका एक, अ, फॉर्मूला है ये, दिस इज द फॉर्मूला, तुम याद रख सकते हो, two pi r by v, V के जगह पे ये पुट कर दो, आ जाएगा, ठीक है। या फिर अगर तुम्हें चाहिए हाइट के रेस्पेक्ट में तो तुम ये वाला फॉर्मूला कर सकते हो, two pi root, uh, R plus H whole cube divided by g R square, capital R square, ठीक है, ये रख सकते हो। तो एक चीज यहाँ पे याद रखना है कि जो टाइम पीरियड है is independent of mass of orbiting body, यानी कि जो सैटेलाइट है उसके ऊपर, अ, उसके मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। Only depends on mass of central body and radius of orbit. Orbit के ऊपर और सेंट्रल बॉडी मतलब कौन सा, अर्थ के ऊपर, ठीक है। ये हो गया। हाँ, तो यहाँ पे देखो नियर बाय एक, अ, केस दिया है, time period for near by satellite. Near by satellite मतलब अगर ये क्लोज टू अर्थ मूव करेगा, ठीक है, तो इसका जो रेडियस हो जाएगा वो अर्थ का रेडियस बन जाएगा और इसका जो टाइम पीरियड बनेगा वो अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली 84 मिनट, 84.6 मिनट, ये थोड़ा याद रखना है, ठीक है। अच्छा, हाइट, हाइट भी उसी फॉर्मूला से आया है, सेम फॉर्मूला, तो इसको बार-बार लिखने की कोई जरूरत नहीं है। This is the formula for height, same formula, उसी को थोड़ा, अ, घुमा फिरा के साइड चेंज करके हाइट लिख दिया है। Geostationary satellite, this is again important. Geostationary satellite means क्या होता है, एक, अ, जियोस्टेशनरी सैटेलाइट मतलब, अ, जो सैटेलाइट, अ, रिलेटिव मोशन में स्टेशनरी दिखेगा, यानी कि हम लोग एक ही जगह से उसको देखेंगे, हम लोग को लगेगा कि ये मूव नहीं कर रहा है, बट एक्चुअली वो मूव कर रहा है। उसका जो टाइम पीरियड होता है वो 24 आवर होता है, ताकि एक स्पेसिफिक जगह को देखने के लिए हम लोग यूज कर सके, ठीक है। Okay, appears stationary due to zero relative velocity with respect to place on earth. Okay fine. Geostationary जो का जो ऑर्बिट है उसको हम लोग बोलते हैं पार्किंग ऑर्बिट, याद रखना है पार्किंग ऑर्बिट।
ठीक है, इसका कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है जो क्वेश्चन आ सकते हैं। It should revolve in, uh, in an orbit concentric and coplanar with equatorial plane. Concentric और कोप्लेनर होना चाहिए। In sense of rotation should be same as that of Earth about its own axis, that is anti-clockwise direction, west to east move करना पड़ेगा। इसका जो its period of revolution should be same, यानी कि 24 आवर होना चाहिए। इसका जो हाइट है जियोस्टेशनरी सैटेलाइट का वो होता है 3600 हाई, 3600, uh, किलोमीटर, 36000 यानी कि, uh, 36,000 किलोमीटर होना चाहिए। और अगर सेंटर से हम लोग मेजर करेंगे प्लस हो जाएगा क्या, अर्थ का रेडियस, यानी कि 42,000। ठीक है, याद रखना है, एक होता है सेवन आर अगर हम लोग सेंटर से, और सिक्स आर फ्रॉम सरफेस, ये six R from surface, from surface, और ये seven R from centre, from centre. ठीक है, ओके। एंगुलर मोमेंटम खास यहाँ पे उतना ज़रूरी नहीं है, हम लोग यहाँ पे देखेंगे एनर्जी ऑफ सैटेलाइट। ऑलमोस्ट ये लास्ट टॉपिक ही है शायद, हाँ लास्ट टॉपिक है। ठीक है, तो क्या है ये angular satellite, angular sorry angular momentum तो हम लोग को पता है एम वी आर, तो यहाँ पे वी के जगह पे देखो हम लोग बिठा देंगे वी, ठीक है, L equal to M V R, simple formula basis है। ओके, नेक्स्ट क्या है, एनर्जी। जब, अ, रोटेट करता है तो उसमें तो एनर्जी होगा ना, तो कौन कौन सा एनर्जी आएगा, potential, kinetic and total energy. Potential energy हम लोग को पता है minus G M M by R, kinetic energy half M V square, V को बिठाने से G M M by two R आता है। जो जो बॉक्स करके दे रहा हूँ उसी को याद करना है, ठीक है, बाकी कंफ्यूज मत होना। टोटल एनर्जी इन दोनों का प्लस, इसका और इसका प्लस, प्लस करने से कितना होगा, देखो ये दोनों का प्लस कर दिया, प्लस करने से minus two G M M by R. समझ में आया? इसको थोड़ा नोट डाउन कर लो। काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के बीच रिलेशन और टोटल एनर्जी के बीच रिलेशन, ठीक है, याद रखना है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज अचानक से याद आया, ऑर्बिटल वेलोसिटी जो है यहाँ पे देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अचानक से मुझे याद आया। देखो अगर जो वेलोसिटी है, आ, लेस देन ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है, क्या ये ऑर्बिट पे रहेगा? नहीं रहेगा। It will follow spiral path, spiral path to fall on earth surface. Earth surface पे गिरने के लिए स्पाइरल पाथ होके आएगा। अगर v equal to V naught होता है तो उसका जो पाथ है वो सर्कुलर होगा, सर्कुलर पाथ, ठीक है। और अगर v ग्रेटर है then v naught, orbital velocity से ज्यादा है, तो क्या होगा, तो होगा इलिप्टिकल पाथ, इलिप्टिकल पाथ। तीन पॉइंट याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है और बाद में मत बोलना, ठीक है। NEET स्पेशल, NEET स्पेशल क्लास है ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ पे जाएंगे? यस, ये हो गया हम लोग का ग्राफ, ठीक है, एनर्जी का ग्राफ देख कर रखना है। काइनेटिक एनर्जी का ये है, ये टोटल एनर्जी का है, ये पोटेंशियल एनर्जी का है, ठीक है। ओके, वेटलेसनेस हम लोग को पता है ऑलरेडी, ये हम लोग को पता है। um, हाँ, वेटलेसनेस तो ठीक है, बस दैट्स इट, दैट्स इट, हो गया। ये एक फुल रिवीजन हो गया, क्विक रिवीजन बोल सकते हैं। And each and every part topic को यहाँ पे मैंने कवर किया है, ठीक है। ऑर्बिटल वेलोसिटी, यस, फॉर्मूला को मैंने बॉक्स करके लिख दिया है और आप लोगों को क्या करना है, इसको थोड़ा पॉज करके आप लोगों को नोट डाउन करके रखना है, ठीक है, पार्ट के लिए। जो so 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 thank you very much for watching this video and hopefully अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो कमेंट करके बोल सकते हैं। एंड अगर किसी और टॉपिक के आप लोगों को चाहिए सिमिलर वे में एक्सप्लेनेशन, जैसे कि रोटेशनल मोशन हो सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक हो सकते हैं, करंट इलेक्ट्रिसिटी हो सकते हैं, आ, या फिर एटम मॉलिक एटम्स, एटम्स एंड न्यूक्लियाई हो सकते हैं, तो इस तरीके से अगर एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बताओ, तो फिर मैं ट्राई करूँगा इस दैट टाइप ऑफ वीडियो को पब्लिश करने के लिए, ठीक है। Thank you very much, have a nice day, thanks.